हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। Class-12 physics NCERT Chapter-7 में आज हम चर्चा करेंगे, आपके पास जैसे एक प्रत्यावर्ती धारा परिपथ है, उसमें प्रतिरोध जुड़ा हो और संधारित्र जुड़ा हो। मतलब स्टूडेंट प्रतिरोध को आर से और संधारित्र को सी से दर्शाते हैं, सी धारिता का संधारित्र होता है। तो आर सी या सी आर परिपथ, ऐसा क्वेश्चन आ जाता है कि सी आर परिपथ के लिए परिणामी वोल्टेज निकालो। कौन सा परिपथ स्टूडेंट? सी आर परिपथ या आर सी परिपथ, ठीक है ना। तो सी आर परिपथ रहे या आर सी, सी मतलब क्या है? सी यानी सी धारिता का संधारित्र, आर मतलब प्रतिरोधक, ठीक है ना। दो चीजें जब जुड़ा हो तो उस पर टोटल प्रतिबाधा कितना होता है, इसके बारे में पूरा गणितीय व्याख्या करेंगे। परिणामी वोल्टेज कितना होता है, फेजर आरेख क्या है, ठीक है, और टोटल प्रतिबाधा, ये सारी चीजें वीडियो को अंत तक देखना, आपको पूरा कलांतर सहित आपको समझाऊंगा, कौन अग्रगामी होता कौन पश्चगामी होता, पूरा विधिवत। थोड़ा सा वीडियो लंबा होगा क्योंकि लंबे टॉपिक से है, ठीक है। तो चलिए फटाफट शुरू करते हैं। सबसे पहले चीजें तो समझे, माना एक प्रत्यावर्ती धारा परिपथ है जिस, जिसमें दो चीजें जुड़ी होगी, आर प्रतिरोध का एक प्रतिरोधक और सी धारिता का एक संधारित्र जुड़ा है। तब उस प्रत्यावर्ती परिपथ में वोल्टता का समीकरण क्या होता है? V बराबर V zero sine omega T. Previous video में आपने देखा होगा, जी हाँ स्टूडेंट, आप लोग प्लेलिस्ट जरूर विजिट कर लेना क्योंकि कभी-कभी नोटिफिकेशन नहीं देता है। आप लोगों के लिए वीडियो बनाता हूं, मेहनत करता हूं, लेकिन कभी-कभी यूट्यूब नोटिफिकेशन नहीं देता, जिससे आप ऑल वीडियो नहीं कर पा रहे होंगे। तो प्लेलिस्ट एक बार विजिट कर लेंगे तो सारे वीडियो वहां पे मिल जाया करेंगे, ठीक है। चूंकि प्लेलिस्ट में मैं ऐड कर देता हूं तो आप लोग फटाफट प्लेलिस्ट से पढ़ लिया करो, ठीक है। एक दिन में जितने भी वीडियो शाम के एक बार क्लिक कर लिया करो कि सर ने कितने वीडियो अपलोड किए हैं, वहां से आप पढ़ाई कर लिया करो, ठीक। चलिए, तो आप कितना लिखोगे कि माना एक प्रत्यावर्ती धारा परिपथ है जिसमें आर प्रतिरोध का एक प्रतिरोधक जुड़ा हुआ है और सी धारिता का एक संधारित्र जुड़ा हुआ है, तब उस पे प्रत्यावर्ती वोल्टता का समीकरण कितना होगा? V बराबर V zero sine omega T, ठीक है। फटाफट लिखते चलना आपको, जो मैं बताते चलूंगा। तो ये चीज आपको लिखना है कि माना प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में आर प्रतिरोध का प्रतिरोधक व सी धारिता का संधारित्र श्रेणी क्रम में जुड़ा हुआ है, तब किसी क्षण प्रत्यावर्ती वोल्टता को निम्न समीकरण द्वारा व्यक्त किया जाता है, V बराबर V zero sine omega T. इतना क्लियर हो गया। अब यहां पे डायग्राम बनाना है, थोड़ा सा डायग्राम पे ध्यान देना कुछ चीजें कि यहां पर देख सकते हैं आर, आरसी परिपथ या सीआर परिपथ कहते हैं। ये आर है स्टूडेंट, मतलब आर प्रतिरोध का प्रतिरोधक है, सी धारिता का संधारित्र है, दोनों श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं, मतलब एक के बाद एक क्रम में जुड़े हुए हैं। इसका यदि टोटल मैं कहूं तो यहां पर यानी विभवांतर कितना होगा तो वी आर होगा, यहां पर विभवांतर तो वी सी होगा, कितना होगा? वी सी होगा, ठीक है। तो आर का जो विभवांतर है वी आर होगा और सी का विभवांतर होगा वी सी होगा, ठीक है स्टूडेंट, इतना क्लियर हो गया। अच्छा, ओम का नियम आपने पढ़ा होगा। ओम का नियम क्या होता है?
V बराबर I R होता है, लेकिन आर के लिए करेंगे तो वी आर बराबर I R हो जाएगा। अच्छा, वी सी के लिए करेंगे तो आई इंटू एक्स सी होता है। अब कहेंगे कि एक्स सी कहां से आ रहा है, सब समझाऊंगा, लिखना कैसे समझिएगा। कि माना किसी क्षण टी पर परिपथ में प्रवाहित धारा आई हो, तब प्रतिरोध आर के सिरों के बीच वोल्टता कितना होगा, वी आर यानी विभवांतर V बराबर I R. ये कहां से आ रहा है, तो ओम के नियम से। कहां से आ रहा है स्टूडेंट, ओम के नियम से। V बराबर I R होता है, लेकिन आर के लिए कर रहे हैं इसलिए वी आर बराबर I R हो गया, ठीक। और संधारित्र के सिरों के बीच वोल्टता तो वी सी बराबर आई इंटू एक्स सी। अच्छा, आर के जगह एक्स सी क्यों कर दिया आपने? आप पढ़े होंगे प्रतिबाधा कि जब परिपथ में क्या जुड़ा हो, सी जुड़ा हो, मतलब संधारित्र जुड़ा हो या प्रेरक कुंडली, तो वहां पर उसे प्रतिबाधा कहते हैं और प्रतिबाधा को एक्स से दर्शाते हैं, प्रतिरोध को आर से दर्शाते हैं, लेकिन प्रतिबाधा को एक्स से दर्शाते हैं। समझ रहे हैं ना, प्रतिरोध को आर से, तो ये प्रतिरोध के लिए था तो आर, लेकिन जब संधारित्र केवल संधारित्र हो तब वहां पर प्रतिबाधा होता है, ठीक है, क्या होता है, सॉरी प्रतिघात होता है, तो प्रतिघात के लिए अपन क्या करते हैं, एक्स से दर्शाते हैं, ठीक है ना। तो प्रतिघात क्या होता है हमेशा याद रखिएगा, एक्स से दर्शाते हैं। तो संधारित्र के सिरों के बीच जो वोल्टता है वीसी बराबर आई इंटू एक्स सी, यहां पर आर ना होकर एक्स है, क्योंकि जब भी संधारित्र जुड़ा होता है वहां पर प्रतिघात होता है और एक्स सी दर्शाते हैं, इसलिए एक्स सी हो गया। क्लियर? तो वीसी बराबर आई एक्स सी, दोनों चीजें क्लियर हो गई। समीकरण एक दो तीन कहां कहां से आया ये समझ में आ गया आपको। ये आपका ओम के नियम से V बराबर I R होता है, तो R के लिए वी आर बराबर आई इंटू आर और वी सी बराबर आई इंटू एक्स सी। इतना क्लियर स्टूडेंट? आशा और उम्मीद है कि इतना आप लोग आसानी से कर सकते हो। ये प्रत्यावर्ती वोल्टता सूत्र है, इसको अपन करते हैं V बराबर V zero sine omega T, ठीक है, तो दिक्कत ना हो इसलिए ऐसा लिख देता हूं। अब इसके आगे थोड़ा सा फ्रेजर आरेख आपको समझाना पड़ेगा, ध्यान दीजिएगा, कुछ चीजें आपको थोड़ा याद करना पड़ेगा यदि आप प्रीवियस वीडियो नहीं देखें तो। जब भी स्टूडेंट आर जुड़ा रहता है, क्या आर, आर की मैं बात कर रहा हूं, आर, ठीक है, तो इसमें धारा, धारा और वोल्टेज समान कला में होते हैं। किसमें होते हैं? समान कला में होते हैं, मतलब इनका कलांतर समान होता है, जीरो कलांतर होता है, यानी दोनों समान रूप से बढ़ते हैं, है ना। लेकिन, लेकिन ध्यान रखना, लेकिन वहीं पे यदि आपका क्या संधारित्र जुड़ा हो, संधारित्र जुड़ा हो, तो संधारित्र में यदि ये धारा है, यदि ये धारा है तो जो आपका वोल्टेज होगा संधारित्र के लिए वो 90 डिग्री पश्चगामी होता है। चीजें समझना है आपको, इतना याद रखना है कि जब केवल आर जुड़ा हो, जब केवल आर जुड़ा हो तो आई और वी मतलब धारा और वोल्टेज समान कला में होते हैं। कब स्टूडेंट? जब आर जुड़ा हो तो धारा और वोल्टेज यानी वोल्टता समान कला में होंगे, किंतु स्टूडेंट जब क्या जुड़ा हो तो संधारित्र जुड़ा हो, तब ये जो संधारित्र है इसका जो वोल्टता है वो धारा से 90 डिग्री पश्चगामी है, मतलब ये पश्चगामी यानी नीचे की ओर। अग्रगामी होता तो ऊपर की ओर करते, पश्चगामी है तो नीचे की ओर। यदि इसको हम वोल्टता को वीसी से इधर कर दें तो धारा चूंकि आगे है तो धारा ऊपर कर सकते हैं, चूंकि धारा यहां पर दर्शाए हैं तो वोल्टता नीचे की ओर हो गया। अग्रगामी पश्चगामी का मतलब अग्रगामी मतलब आगे और पश्चगामी मतलब पीछे। इतना क्लियर हो गया। तो परिणामी वोल्टता के लिए थोड़ा सा यहां पर मैं एक डायग्राम बनाने जा रहा हूं जो कि आप आसानी से समझ सकते हो स्टूडेंट। यदि मैं यहां पर ऐसा खींच दूं, ऐसा, ठीक, ये हो गया, और फिर नीचे की ओर ऐसा, ठीक। अब मैं आप आपसे कहता हूं कि जब आर जुड़ा हो, आर जुड़ा हो उस स्थिति में जो धारा आई है और वोल्टेज वी आर है वो समान कला में है, समझ रहे हैं ना। इसका परिणामी ये भी हो गया, तो ये जो वीसी है कहां होगा, नीचे की ओर होगा। क्यों स्टूडेंट, क्यों होगा नीचे की ओर? क्योंकि जब सी जुड़ा होता है मतलब संधारित्र जुड़ा होता है स्टूडेंट, तो जो संधारित्र है धारा से संधारित्र की वोल्टता पश्चगामी होती है। यहां पर कोण मानता हूं फाई, कोण कितना मान लिया, फाई मान लिया, ठीक है ना स्टूडेंट, इतना क्लियर हो गया। अब यदि मैं इसको आगे से मिला दूं तो एक त्रिभुज बन जाता है। तो पाइथागोरस प्रमेय क्या कहता है, कर्ण का वर्ग लंब का वर्ग धन आधार का वर्ग। अच्छा ये वीसी है तो ये भी वीसी होगा कि नहीं होगा? होगा, होगा कि नहीं होगा स्टूडेंट? तो अपन यहां पर करेंगे कि पाइथागोरस प्रमेय से। इतना क्लियर हो गया कहां से आया, तो यहां पर आई और आर जब हैं तो समान कला में है, लेकिन वीसी जो है पश्चगामी है, इसलिए 90 डिग्री पश्चगामी हो रहा है। तो यहां पर अपन लिख सकते हैं कि वी आर और आई समान कला में है, वी आर और आई समान कला में है, किंतु आई से वीसी क्या है, कला में पीछे है, मतलब 90 डिग्री पश्चगामी है, वीसी पश्चगामी है, अर्थात आई अग्रगामी है, ठीक है। तो इसे आरेख द्वारा प्रदर्शित कर सकते हैं। तो इतना आप लोग लिख लेना कि वी आर और आई समान कला में है, किंतु वीसी जो है धारा आई से पश्चगामी है, जिसे आरेख द्वारा प्रदर्शित किया गया है। अब इसके आगे स्टूडेंट मैं कहता हूं पाइथागोरस प्रमेय से, किससे? पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से। पाइथागोरस प्रमेय क्या कहलाता है स्टूडेंट? कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग धन आधार का वर्ग। तो कर्ण यहां पर ये होगा परिणामी, ये परिणामी है ना, ये परिणामी है भी, तो कर्ण का वर्ग क्या कहलाता है? परिणामी भी स्क्वायर। लंब का वर्ग मतलब वी सी और वी आर, तो वी आर का वर्ग एक कर दो और वी सी का वर्ग। जरूरी नहीं कि आप पहले लंब ही लिखो, कुछ भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक। अच्छा वी का मान क्या होता है, तो भी आपको वी का मान, लेकिन वी आर और वी सी का मान तो आपने देखा है, तो वी स्क्वायर बराबर वी आर का मान आई इंटू आर होता है और वी सी का मान आई इंटू एक्स सी होता है, वर्ग कर दिया अपन ने, तो कितना हो गया वी स्क्वायर बराबर I square into R square plus I square into X C square. अब दोनों में से आप क्या कर लो, आई स्क्वायर बाहर ले लो, तो यहाँ पर बच्चा R square plus X C square, ठीक है स्टूडेंट। अब ये वर्ग है, इधर जाकर वर्गमूल होगा तो भी बराबर हो जाएगा आई स्क्वायर का वर्गमूल तो आई हो जाएगा, लेकिन ये under root R square plus X C square, ये आपका दे दिए समीकरण, मान लीजिए जो भी है चार तो चार, ये आपका v है, परिणामी वोल्टता आ गया, परिणामी वोल्टता आ गया, कोई दिक्कत नहीं स्टूडेंट, इतना क्लियर हो गया। आशा और उम्मीद है कि आप लोग इतना तो आसानी से कर पाओगे। ये परिणामी वोल्टता आ चुका है, क्योंकि हेडिंग भी डाले थे अपन ने परिणामी वोल्टता का, तो यही परिणामी वोल्टता है। थोड़ा सा लेंदी रहेगा यार, आगे करते चलो मजा आएगा, हल करने की आवश्यकता है, थोड़ा सा संयम रखने की आवश्यकता है। अब आपको क्या निकालना है स्टूडेंट, प्रतिबाधा। प्रतिबाधा निकालेंगे, चिंता करने की जरूरत नहीं है। प्रतिबाधा बहुत सिंपल तरीके से हल करोगे। प्रतिबाधा कब होता है, जब परिपथ में दो या दो से अधिक प्रकार के, है ना, माध्यम जुड़े हों, जैसे प्रतिरोध जुड़ा है यहाँ पे और संधारित्र जुड़ा हुआ है, तब प्रतिबाधा निकालते हैं। तो अपन करेंगे क्या, समीकरण चार से, समीकरण चार से, समीकरण चार क्या है, V बराबर I under root R square plus X C square, ठीक है ना, एक्स सी स्क्वायर। अच्छा, V बटे आई बराबर हो गया under root R square plus X C square. अब V बटे आई ओम के नियम से तो होता है आर, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, ओम के नियम से, ओम के नियम से, ओम के नियम से V बटे आई बराबर होता है आर, किंतु, किंतु परिपथ में क्या जुड़ा है स्टूडेंट, किंतु परिपथ में क्या क्या जुड़ा हुआ है, प्रेर सॉरी प्रतिरोधक जुड़ा है, प्रतिरोधक व प्रेरक कुंडली जुड़ा हुआ है, कुंडली जुड़ा है, है ना, यानी मतलब श्रेणी क्रम में प्रतिरोधक और प्रेरक कुंडली है, इसलिए, इसलिए क्या होगा, प्रतिबाधा जेड होगा। क्या होगा स्टूडेंट, प्रतिबाधा जेड होगा। तब, तब हो जाएगा आपका इसके जगह भी बटे आई की जगह जेड बराबर under root R square plus X C square. ये हो गया प्रतिबाधा का फार्मूला। किंतु स्टूडेंट आप लोगों ने पढ़ा होगा, देखिएगा, किंतु आप लोगों ने पढ़ा होगा क्या कि एक्स सी बराबर होता है एक बटे ओमेगा सी होता है ना, तो जेड बराबर हो जाएगा under root R square plus एक बटे ओमेगा स्क्वायर सी स्क्वायर। इसको आप समीकरण दे दो पाँच, इसको दे दो छः। ये हो गया, आप देख सकते हैं कंप्लीट।
इतना क्लियर हो गया ना। अब आपको थोड़ा सा ध्यान देना है। अब इसमें क्या निकालना है, कलांतर। कलांतर आपको कैसे निकालना है, कलांतर मतलब कितने डिग्री का अंतर स्टूडेंट, फाई, ठीक है। तो ये कहां से निकलेगा, इतना क्लियर है। स्क्रीनशॉट लेना तो ले सकते हैं। जी हाँ, यदि इसको विधिवत आप पढ़ाई करना चाहते हैं तो इसका नोट्स भी परचेस कर सकते हैं, Shiv Coaching classes द्वारा दिया जाता है, जिसका कंटेक्ट नंबर है छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास। इस नंबर पर कंटेक्ट करके आप ले सकते हैं। देखिए कलांतर निकाल रहे हैं, क्या निकाल रहे हैं, कलांतर। थोड़ा सा शॉर्टकट करने की कोशिश करेंगे। कलांतर मतलब इनके जो धारा और वोल्टेज है ना, इनके बीच कला में कितना अंतर है, कोण में कितना अंतर है। तो थोड़ा सा यहां पर मैं लिख देता हूं कि सी आर परिपथ, ये सी आर परिपथ है ना, सी आर परिपथ मतलब संधारित्र और प्रतिरोध जुड़ा हुआ है। परिपथ में धारा आई वोल्टता भी से कला में, ये देखो ना परिणामी वोल्टेज है और धारा आई यहाँ पे है, कला में क्या है, अग्रगामी है, अग्रगामी है, क्या है, अग्रगामी है। और यदि कलांतर फाई हो, ये फाई है कलांतर, दोनों के बीच में अंतर ना, यदि कलांतर फाई हो तो देखना, फाई हो तो आप लगा दो टेन फाई, टेन फाई। अच्छा टेन का सूत्र क्या होता है, टेन का तो होता है कि लंब बटे आधार, तो इसके सामने वाली भुजा लंब यानी वी सी बटे वी आर हो जाएगा। इसकी वैल्यू पुट कर दो तो टेन फाई वी सी का मान आई इंटू एक्स सी, इसका आई इंटू आर, आई से आई कैंसिल हो गया, एक्स सी बटे आर। अच्छा एक्स सी का मान वन अपान ओमेगा सी बटे आर, समझ रहे हो ना। तो टेन फाई बराबर कितना हो गया, टेन फाई बराबर एक बटे ओमेगा सी आर हो गया। इतना क्लियर। लेकिन हमको कलांतर फाई बराबर निकालना है स्टूडेंट, फाई बराबर तो पक्षांतर हो जाएगा, तो यह tan inverse one upon omega C R, ये क्या आ गया, तो कलांतर आ गया, कलांतर आ गया इतना। लेकिन अभी धारा भी हम निकाल सकते हैं, धारा निकाल सकते हैं। क्यों स्टूडेंट, क्योंकि धारा कितना होगा वोल्टेज से, तो वोल्टेज से फाई अग्रगामी है ना। देखना प्रत्यावर्ती धारा यहां पर मैं निकाल देता हूं, आपको कंफ्यूजन सारी चीजें दूर कर दूंगा, जितना आप बेसिक से बेसिक पढ़ते आ रहे हो पूरा बेसिक क्लियर कर देता हूं। तो धारा के लिए निकालता हूं, देखिएगा ना, धारा चूंकि धारा क्या है, अग्रगामी है, चूंकि धारा वोल्टेज से क्या है, अग्रगामी है, अग्रगामी है, तो आई बराबर होगा I zero sine omega T plus phi, phi का अग्रगामी, फाई के बराबर ना, फाई बराबर, जहां पर फाई कितना है, यहां पर फाई आपने प्राप्त किया tan inverse one upon omega C R, ये हो गया धारा का। अब स्टूडेंट I बराबर क्या होता है, धारा बराबर वी बटे आर, तो आर के जगह जेड होगा। जेड क्यों होगा, जेड क्यों होगा, क्योंकि यहां तो प्रतिबाधा है। जेड का मान कितना आया, R square plus one upon omega square C square, ये आया है ना, आपने देखा होगा, ठीक। तो ये आपका आ चुका है आई बराबर, यानी आई जीरो बराबर यदि मैं करूंगा तो भी जीरो बटे कितना हो जाएगा, जेड हो जाएगा, मतलब भी जीरो बटे अंडर रूट कितना हो जाएगा, R square plus one upon omega square C square. ये एक्स्ट्रा नॉलेज, एक्स्ट्रा नॉलेज इसको बोलते हैं, लेकिन आपका कलांतर तक पूछा जाता है क्वेश्चन तो कलांतर तक बन जाएगी, ठीक है। तो आशा और उम्मीद है कि वीडियो पसंद आएगी, पसंद आए तो प्लीज लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना, है ना। बड़े मेहनत से बनाता हूँ यार, प्लीज आप लोग चेक कर लिया करो, दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, ठीक है। और कंटिन्यू मेहनत करते रहो, बेसिक से बेसिक मैं कोशिश करता हूं कि आपको दे सकूं। तो चलते हैं, मिलते हैं फिर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।